नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bpsc TRE 3 exam 2024 के रिगार्डिंग। जैसा कि आप लोग के मालूम होगा कि BPSC TRE 3 class 1 to 5 और 6 टू 8 का एग्जाम 15 मार्च को दो शिफ्टों में कंडक्ट कराया गया था और दोस्तों फाइनली पेपर लीक हो गया था, जिसके कारण पूरे राज्य भर में प्रोटेस्ट भी किए जा रहे हैं। दोस्तों इसी बीच बिहार लोक सेवा आयोग यानी बीपीएससी के द्वारा अभी-अभी प्रेस विज्ञप्ति जारी किया गया है और परीक्षा रद्द होगा या नहीं होगा संपूर्ण जानकारी बताया गया है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें फ्यूचर में लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले प्राप्त करने के लिए। दोस्तों ये रहा प्रेस विज्ञप्ति। हालांकि दोस्तों अभी ऑफिशियल वेबसाइट पर ये प्रेस विज्ञप्ति देखने को नहीं मिला होगा, कुछ ही देर में आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर ये पब्लिश हो जाएगा। यहाँ पे देख पा रहे होंगे बिहार लोक सेवा आयोग 15 नेहरू पथ बेली रोड पटना प्रेस विज्ञप्ति। यहाँ पे देख सकते हैं दिनांक 15/3/2024 को बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित अध्यापक भर्ती परीक्षा TRE 3 के प्रश्न पत्र के कथित रूप से लीक होने के संबंध में दिनांक 16/3/2024 को आर्थिक एवं साइबर अपराध प्रभाग विभाग पटना द्वारा प्रतिवेदन उपलब्ध कराया गया। तो दोस्तों जिसकी जो जांच रही थी ईओयू टीम जो जांच कर रही थी दोस्तों, इसकी यहाँ पे प्रतिवेदन 16/3/2024 को उपलब्ध कराया गया है। आगे देख सकते हैं कि उपलब्ध कराए गए प्रतिवेदन पर आयोग द्वारा की गई समीक्षा के क्रम में यह बात सामने आई है कि दिनांक 15/3/2024 को आयोजित परीक्षा संपन्न परीक्षा प्रारंभ होने के पूर्व प्रश्न पत्र लीक होने के संबंध में मानक साक्ष्य उक्त प्रतिवेदन में उपलब्ध नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे बीपीएससी आयोग का कहना है कि जो साइबर अपराध टीम द्वारा यहाँ पे प्रतिवेदन दिया गया है इसमें कोई ऐसा पुख्ता सबूत नहीं है। 15/3/2024 को जो पेपर हुआ है वो लीक हुआ है। आगे देख सकते हैं यहाँ पे मेंशन किया गया है कथित रूप से प्रश्न पत्र लीक होने के संबंध में आर्थिक एवं साइबर अपराध प्रभाग द्वारा विशेष टीम गठित कर दिनांक 15/3/2024 को प्रातः 5 बजे ही हजारीबाग स्थित कई स्थानों पर छापेमारी तथा उत्तर रटने हेतु सैकड़ों की संख्या में अभ्यर्थी एकत्रित होने एवं छापेमारी के क्रम में कई मोबाइल, लैपटॉप, पेन ड्राइव आदि बरामद होने की सूचना प्रतिवेदित हुई थी। आगे देख सकते हैं आयोग को प्रश्न पत्र लीक होने के संबंध में प्रथम सूचना दिनांक 15/3/2024 को अपराह्न दो बज के तीस मिनट यानी 2:30 बजे तक उपलब्ध कराई गई। उसके पूर्व अपराह्न 12 बजे प्रथम पाली की परीक्षा समाप्त हो चुकी थी और द्वितीय पाली की परीक्षा अपराह्न 2:30 बजे प्रारंभ हो गई थी। तो दोस्तों इनका कहना है कि प्रथम पाली का तो जो परीक्षा था समाप्त हो चुका था और जब यहाँ पे लोग पकड़े गए थे और उस समय जो सेकंड पाली के जो परीक्षा था वो भी प्रारंभ हो चुकी थी। आगे देख सकते हैं बताया गया है कि कथित प्रश्न पत्र लीक का मामला आर्थिक अपराध द्वारा अनुसंधान अंतर्गत है। आयोग द्वारा परीक्षा प्रारंभ होने के पूर्व प्रश्न पत्र एवं उत्तर लीक होने संबंधी ठोस साक्ष्य की मांग आर्थिक अपराध इकाई से की गई है। ठोस साक्ष्य एवं वांछित सूचनाएं प्राप्त होने पर समीक्षा उपरांत शिक्षक भर्ती परीक्षा तीसरे चरण की यानी TRE 3 हेतु दिनांक 15/3/2024 को आयोजित परीक्षा के संबंध में आयोग द्वारा निर्णय लिया जाएगा।
दोस्तों इनका साफ साफ करना है कि जो आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा जो प्रतिवेदन प्राप्त हुआ है बीपीएससी के, उसमें कोई ऐसा पुख्ता सबूत नहीं है कि पेपर लीक हुआ है। हालांकि दोस्तों आप लोग के मालूम होगा कि समय से पहले पेपर लीक हुआ था और वहां भी लोग पकड़े गए हैं। तो दोस्तों इस प्रेस विज्ञप्ति से आप लोग को समझ में आ रहा होगा कि जो बीपीएससी आयोग है या सरकार है, ये एग्जाम को कैंसिल नहीं करना चाहता है। सबसे बड़ी कारण है आप लोग के पता ही है कि जल्द ही चुनाव है। अगर एग्जाम कैंसिल होता है तो जो प्रतिद्वंदी पार्टी होंगे, जो विपक्ष के दल होंगे, इस पर हावी हो जाएंगे। जैसा कि आप लोग को मालूम होगा कि दो से ढाई लाख के आसपास में हाल ही फिलहाल में टीचर के यहाँ पे भर्ती कंडक्ट कराया गया, कहीं भी चीटिंग की मामला देखने को नहीं मिला। जैसे ही अगर ये पेपर कैंसिल होती है तो विपक्ष पार्टी सरकार पर हावी हो जाएगी और चुनाव में दिक्कत की सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से जो आयोग है किसी भी हालत में परीक्षा कैंसिल करने नहीं जा रहा है। अगर दबाव ज़्यादा बनती है तो हो सकता है, पर दोस्तों ये निन्यानवे परसेंट समझ लें कि परीक्षा आयोग रद्द करने के मूड में नहीं है। दोस्तों अभी तो बता रहे हैं कि अभी जांच चल रही है और कुछ दिनों के बाद में मालूम चलेगा कि जांच में पाया गया कि कुछ नहीं है और धीरे धीरे सारे मामलाएँ शांत हो जाएंगे। तो दोस्तों इसमें तो अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पे बैड न्यूज ही कहा जा सकता है, क्योंकि बीपीएससी आयोग जो है इसे साफ इनकार कर रहा है कि पेपर लीक नहीं हुआ है। और जो हजारीबाग में जो यहाँ पे पकड़े गए हैं उनको बताया जा रहा है कि प्रथम पाली की परीक्षा समाप्त हो गया था, दूसरी पाली के स्टार्ट हो गया था। तो जब दूसरी पाली के स्टार्ट हो गया वहाँ पे लोग अभी स्टडी कर रहे हैं तो वो कैसे परीक्षा में शामिल होंगे। तो दोस्तों इसके बेसिस पे आयोग अपना हाथ पीछे खींच ली है, ये परीक्षा कैंसिल करने के चक्कर में नहीं है। दोस्तों ये जो प्रेस विज्ञप्ति है आप लोगों को कुछ ही देर में ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यही अपडेट था, धन्यवाद।